So Hello Friends This is Sahlbert Android Gaming Center channel मैं आपका Welcome करता हूँ तो ये वीडियो होने वाली है WCC 3 के बारे में और उसके अपडेट के बारे में बात करेंगे हम तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते है तो WCC 3 ने पहला sneak peek दे दिया है अपने update का और उनने कहा है के coach feature का sneak peek जो है उन्होंने दिया है तो उनका कहना था कि पहला sneak peek है हमारे नई update का तो coach feature का क्या scene है वह अभी तक ज्यादा पता नहीं है लेकिन लगत तो ऐसा रहा है कि हम skills बढ़ा सकते हैं या तो career mode में होगा coach feature और उससे skills आपकी बढ़ेगी या तो full match में होगा और आप coach ली आपकी timing बढ़ सकती है लेकिन लगता तो यह है कि career mode में हो सकता है वह coach feature तो अगर हम next feature की बाद करेगे तो सुनने में है speculations लग रही है बहुत कि graphics की जो है वह improvement होने वाली है graphics improve हो होने वाले है तो graphics improvement होगी तो वह देखना होगा कि graphics overall change होगी या कुछ change जो है वह छोटी मोटी changes होने वाली है graphics में वह देखने वाली बात होगी तो लगता है कि थोड़ी बहुत ही normal changes होगी graphics में वह जो आपको writing वागेरा का मसला है वह आपको थोड़ा बहुत जो है वह इंप्रूब करके देगे लेकिन तीसरी बात जो है जो सबसे बात जो है सबसे गंदी बात जो है WCC 3D जिसकी वज़से बहुत सारे लोग नहीं खेल रहे है वह उसका AI artificial intelligence जैसे आपका opponent computer होता है आप opponent computer के साथ खेलते computer के साथ खेलते तो उसके बात जो आपका मसला होता है कि आप जीरो पर all out करते हैं 10 runs पर 20 runs पर ऐसी के आसपा जो है आप all out करते हैं opponent आपके अपने AI को तो उसमें improvements की बात चल रही है कि उसमें आप improvement आएगी वह अब ऐसे नहीं होगा all out जल्दी वह आप competition देगा जो है आपको और आपको खेलने में मज़ा आएगा अगर ऐसा हुआ तो बहुत ही बड़ी improvement होगी WCC3 की क्यूंकि जो lag कर रहा है BWCC3 वह यही है कि उनके पास जो gameplay है जो आपका मज़ेदार gameplay होना चाहिए वह उनके पास अभी तक नहीं है क्यूंकि उनके पास बहुत सारी tricks आजाती है उनके उनका तो gameplay है लेकिन उनमें बहुत सारी tricks है जो solo नहीं करवाती है WCC3 क्या पता अब इस update में जो है वह चीज़ और भी आ सकते हैं स्टेडियम से एक दो और भी आ सकते हैं और animations वगयरा जो है वह आ सकते हैं इस update के साथ लेकिन अगर हम बात करें इसका main जो है को फीचर है और शायद AI जो है नियो AI जो है होने वाला क्योंकि भी speculations यहीं लगाए जा रही है लेकिन अब date की बात करें तो date तो सुनने में आ रहा है कि February के मन्त में ही जो है वह रिलीज होने वाली है यह update यानि कि WCC3 की update जो है Real Cricket 22 से पहले ही आ जाएगी Real Cricket 22 की तो अभी बात ही नहीं चल रही है क्योंकि अभी पता नहीं हो कब आएगी लेकिन उससे पहले ही WCC3 की update आ जाएगी अब देखना है कि यह update कितना पसंद आता है लोग उनको अगर पसंद आएगा तो बहुत ही अच्छी बात है कि अगर AI improvement होगा तो बहुत ही अच्छी बात है खेलने वालों के लिए तो यही वीडियो आपके लिए बनाने चाहता था तो नेक्स्ट वीडियो में फिर एक topic के साथ मलाकात होगी तब तक के लिए टेक केर बाइबाई